नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में yes bank के स्टॉक को डिस्कस करेंगे। Yes bank के टेक्निकल ट्रेंड से मैं बहुत इम्प्रेस नहीं हूँ और मुझे लगता है यहाँ थोड़ा कॉशन बरतना चाहिए क्योंकि बड़े ट्रेंड बिल्कुल नहीं दिख रहे हैं। आखिर ऐसा क्यों, वो मैं आपको आगे दिखाऊं। इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में शेयर करेंगे। नंबर्स तो बेटर रहा था, लेकिन वन मंथ के टेक्निकल ट्रेंड को एक बार अगर आप देखें तो लगभग लगभग सिक्स परसेंट की तेजी तो लोअर प्राइस से दिख रहा है, प्लस सिक्स परसेंट के आसपास का, लेकिन ये ट्रेंड ऊपर के प्राइस से जो है काफ़ी निगेटिव रहा है, पहली बात। दूसरी बात क्या है, इसके क्वार्टरली नंबर्स को मैं दिखाऊं तो <clears throat> Q1 के रेवेन्यू हमने देखा कि बेटर रहा था, रिसेंट का हाईएस्ट एवर नंबर रहा था। यहाँ देखेंगे तो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी बेटर दिखी थी, इसके साथ एफआई के पोजीशन बढ़ते दिखे थे। यहाँ देखेंगे तो कंपनी में आ, तो प्रमोटर है नहीं, एफआई की होल्डिंग बढ़ती हुई दिखी थी और पब्लिक और डीआई की होल्डिंग को जो है एफआई ने खरीद लिया। लेकिन इसके बाद भी इस समय स्टॉक में डिलीवरी तो ठीक ठाक है, लेकिन जो टेक्निकल ट्रेंड है वो ट्रेंड पिछले थ्री मंथ से वीक है और वॉल्यूम ट्वेल्व करोड़ के आसपास का था। लेकिन पहली बात, जो बैंक निफ्टी है, यहाँ देखेंगे जो बैंक निफ्टी है, ये बैंक निफ्टी देखेंगे तो एक रेंज को ब्रेकडाउन कर दिया है, रेंज को ब्रेकडाउन कर दिया है। मिनिमम इस रेंज के ऊपर आए तो भी कंसोलिडेट है, इस समय तो वीक है, ये रेजिस्टेंस बन करके यहाँ से तोड़ सकता है। और दूसरा बात, Yes Bank के चार्ट को देखें, Yes Bank के चार्ट पे क्या समझ में आता है कि ये एक रेजिस्टेंस था जो ब्रेकआउट हुआ लेकिन सस्टेन नहीं किया, और ये जो ट्रेंड लाइन है जहां से मल्टीपल ब्रेकडाउन हो रहा है, इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट इंपॉर्टेंट है 27 का। जब तक ये लेवल ब्रेकआउट नहीं करे ये पूरा कंसोलिडेट रेंज है और हो सकता है 21 के नीचे वीक और 27 के ऊपर स्ट्रॉन्ग, ये रेंज पूरा ही कंसोलिडेट। तो बहुत शॉर्ट टर्म के लिए इग्नोर करेंगे, अगर medium to long term horizon के लिए है तो ठीक है, वरना शॉर्ट टर्म में बिल्कुल इग्नोर करें। आपको अपॉर्चुनिटी पीएनबी जैसे स्टॉक में फाइंड आउट।